अपने ही अपनों को चैन से जीने नहीं देते हैं। इस वाकिसे चली हम कुछ समझते हैं। रोड पर घायल पड़ी एक पच्छी को मैं घर ले आया। कुछ ही दीन में वह लगबग ठीक हो गया था। गाउ भर गये। मैंने एक गाउवाले से पूछा ये पंची थोड़ा उड़ नहीं पा रहा। क्या मैं पास मुझूद पहारी पर इसे छोड़ दू। जहां इसके बिरादरी के लोग और भी पंची हैं उन पंचों के साथ इसका मन लग जाएगा। गाउवाले ने कहा आपने इसे बचाया है तो इसे मरने के लिए मत छोड़ो इसे ठीक होने तक अपने पास रखो क्यूंकि इसे कमजोर असहाए इसी के बिरादरी वाले इसे चैन से जीने नहीं देंगे इसे नोश-नोश कर खा लेंगे उस दिन जीवन की बात समझाई। अगर लोगों को किसी परकार पता लग गया कि आप कमजोर हो गए हैं तो आपको अपने तरीके से नोश-ना नीचा दिखाना शुरू कर देंगे। इसलिए वाले अकेले में ही घूट कर मर जाओं लेकिन अपने आपको किसी के नजर में कमजोर साबित मत करना क्योंकि आपकी आसहाई इस्तती का केवल फैदा उठाया जाएगा ना कि मदद की जाएगी। क्या आप इस बात से सहमत है खेर वीड़ो पसंद आई तो लाइक कर देना।